हेलो दोस्तों स्वागत है आपका फ्रेंड STUDY CIRCLE चैनल में। जो भी स्टूडेंट ALLAHABAD HIGH COURT का तैयारी करते हैं, जैसे कि R O R O group C और डी के लिए, तो उसी का अगले पार्ट में हम लोग चल रहे हैं। WORD POWER की सेक्शन चल रही है। पहले पार्ट से आप नहीं देखें तो पहले पार्ट से आप देख सकते हैं लर्न करने का तरीका, और साथ ही आपको 10 WORD POWER जो इम्पोर्टेंट होते हैं एग्जाम्स के लिए वो सारे बताए गए हैं। चलिए आज की शुरू करते हैं। पहला वर्ड है सिंपैथेटिक। सिंपैथेटिक मीन्स होता है सहानुभूतिपूर्ण, यानी कि केयरिंग और कंपैशनेट इसका सिनोनिम्स हो जाएगा। तो केयरिंग आपको पता ही होगा कि जो देखभाल करता है, और कंपैशनेट भी सहानुभूतिपूर्ण भी होता है। तो सिंपैथेटिक का जो मेन वर्ड निकलेगा, यानी कि जो अर्थ निकलेगा, वो होगा सहानुभूतिपूर्ण। आप इसे अपने सेंटेंस के अकॉर्डिंग लर्न कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला वर्ड है टीडियस। टीडियस मीन्स होता है थकाऊ, यानी कि सिनोनिम्स जो होगा वो होगा लीड एंड सीडेट। आप स्पेलिंग पे भी विशेष रूप से ध्यान देंगे। जब तक आपको स्पेलिंग लर्न नहीं होगा तब तक आप उसे जो प्रोनाउंसिएशन है वो भी आप सही से नहीं कर पाएंगे, और क्या उसका वर्ड का मीनिंग्स निकल रहा है वो भी आप यदि थोड़ा बहुत लर्न भी करेंगे तो फिर कुछ दिन बाद आप भूल सकते हैं। तो इस वजह से स्पेलिंग पे विशेष रूप से ध्यान रहना चाहिए। T E D I O U S, T D S. Synonyms भी आप साथ लेते चलेंगे। लीडन और सीडेट इसका सिनोनिम्स हो जाएगा। अगला वर्ड है ट्रांसलूसेंट। ट्रांसलूसेंट मीन्स होता है अल्प पारदर्शी, यानी कि सेमी ट्रांसपेरेंट। तो सेमी ट्रांसपेरेंट इसका सिनोनिम्स हो जाएगा। ट्रांसलूसेंट अल्प पारदर्शी इसका वर्ड का मीनिंग है। ट्रिजन। ट्रिजन मीन्स होता है राजद्रोह, यानी कि रिवोल्ट, विद्रोह कर देना। तो ट्रिजन का ये सिनोनिम्स रिवोल्ट होगा। और भी कोई रिवोल्ट से रिलेटेड आपको वर्ड मिले तो आप उसके आगे नोट डाउन कर लेंगे, जिससे आपको ट्रीजन जो वर्ड है इसके सिनोनिम्स के रूप में लर्न भी हो जाएगा और नया वर्ड भी मिल जाएगा। तो ट्रीजन राजद्रोह। सिंपली से याद करेंगे रीजन किस वजह से ये ट्रीजन हुआ है, ऐसा क्या रीजन है जिससे ये ट्रीजन हो गया है। आपको रीजन का स्पेलिंग पता होगा, R E S O N, reason means होता है कारण, तो टी लगा देंगे राजद्रोह। आराम से याद कर सकते हैं। कोई कोई वर्ड ऐसे होते हैं कि तुरंत याद हो सकते हैं और किसी को सेंटेंस में इस्तेमाल करके आप लर्न कर सकते हैं। अगला वर्ड है ट्रेमेंडस। ट्रेमेंडस मीन्स होता है भयंकर, यानी कि terrible. T R E M E N D O U S, tremendous.
अगला वर्ड है यूबिक्यूटस। यूबिक्यूटस मीन्स होता है सर्वव्यापी यानी यूनिवर्सल, जो हर जगह विद्यमान हो, ऐसे ऐसे में हम लोग यूबिक्यूटस को यूज़ करेंगे। और यूनिवर्सल जो होता है इसका सिनोनिम्स हो जाता है। ये भी वर्ड एग्जाम में बहुत बार पूछे जाते हैं, तो इसको आप लोग अच्छे तरह से लर्न कीजिएगा। अगला वर्ड है अनकाउथ। अनकाउथ मीन्स होता है गंवार या असभ्य, जिसका सिनोनिम्स हो जाएगा अनसिविलाइज्ड। सिविलाइज्ड आपको पता होगा, सिविलाइज्ड मीन्स होता है सभ्य, और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि इसमें प्रीफिक्स लग गया है, तो इस वजह से यूएन अनसिविलाइज्ड। तो इसमें भी आप अनकाउथ को भी याद कर सकते हैं। इम्पोलाइट, र्यूड और अनसिविलाइज्ड जो है इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। अनकाउथ जो होगा असभ्य हो जाता है। तो सिंपली इस तरह से आप इसके सिनोनिम्स से लर्न कर सकते हैं। स्पेलिंग पे ध्यान देंगे, U N C O U T H. अगला वर्ड है विंडिक्टिव। विंडिक्टिव मीन्स होता है प्रतिशोधी, यानी कि जिससे बदला लेना हो, यानी किसी काम को करने से यदि झगड़ा हुआ हो और उससे आपको बदला लेना हो तो वहाँ पे आप रिवेंजफुल वर्ड यूज़ करते हैं। रिवेंज लेना है, बदला लेना है, तो उसी वर्ड से ही ये वर्ड रिलेट करना है हमको। और विंडिक्टिव जो वर्ड है उसको रिवेंजफुल से लर्न करके आप इसे आगे बढ़ सकते हैं। तो कहीं कहीं पे रिवेंजफुल वर्ड नहीं देता है, डायरेक्ट देता है विंडिक्टिव। तो विंडिक्टिव जहां भी वर्ड रहे, V I N D I C T I V, vindictive means होता है प्रतिशोधी या फिर प्रतिशोध। अगला वर्ड है वियरी। वियरी मीन्स होता है थका हुआ या सुस्त। तो इसके लिए आप सिंपली टायर्ड यूज कर सकते हैं, टायर्ड वर्ड वियरी के लिए हुआ है, और सिंपली याद भी हो जाएगा वियरी। और जो आज का लास्ट वर्ड है वो है जीलस। जीलस मीन्स होता है उत्साही, यानी पैशनेट, जिसे जिस किसी काम को आपको करने के लिए ज़्यादा इच्छुक हो या फिर इंटरेस्टेड ज़्यादा हो, तो ऐसे में जीलस यूज यूज कर सकते हैं। और एक जेलस होता है, आपको पता होगा J E A L O U S, तो उसमें ईर्ष्यालु हो जाता है, तो वो निगेटिव वर्ड है। यहाँ पे जेड है, Z E A L zeal और O U S jealous. Jealous word जो है वो जील से ही बना है। ओ यू एस यदि हटा देंगे तो इस अभी तो जीलस जो है एडजेक्टिव वर्ड है, लेकिन जेड ई ए एल जो जील हो जाएगा उत्साह, तो इसे सिंपली याद कर सकते हैं जीलस। और पैशनेट इसका सिनोनिम्स हो जाएगा। और भी कोई वर्ड आपको मिले तो वो अब भी लिख सकते हैं। और दोस्तों यदि अपने WORD POWER को इम्प्रूव करना है तो जी जो ये वर्ड हैं इनके आगे आप इनके और भी जो सिनोनिम्स वर्ड हैं उनको यदि राइट कर लेंगे अपने बुक में या फिर कॉपी में, तो हमेशा के लिए ये वर्ड याद हो जाएंगे। तो मिलते हैं अगले WORD POWER के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, अपना ख्याल रखें, टेक केयर, बाय बाय।